Fire पान के बारे में तो हम सबने सुना ही था, क्या आपने सुना था फायर गोलगप्पा के बारे में? और वो भी आप घर पर बना सकते हो सिर्फ कुछ ही चीजों के साथ। जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना। पहले तो मुझे यकीन नहीं हुआ कि घर पर मैं फायर पान या फिर फायर पानी पूरी बना सकती हूँ, लेकिन मैंने ऑर्डर करी बीकानेर की पानी पूरी, जो कि होती है बहुत ज़्यादा टेस्टी। और आप यहाँ पर देखोगे मैंने सिर्फ एक ही पानी पूरी ऑर्डर की थी because I don't want to waste my money, तो इसीलिए मैंने एक ही पानी पूरी ऑर्डर की। उसमें दो तरीके के पानी आए थे, मीठे और खट्टे, और आई थी फिलिंग के लिए ये आलू चाट पापड़ी जो भी बोला जाए इसको। और देखो कितनी महंगी प्लेट है, पहले तो बोला जाता था दस रुपये में छः गोलगप्पे, यहाँ पर एक सौ दस में छः गोलगप्पे मिले हैं। ओ माय गॉड। वेल ये मुझसे ओपन नहीं हो रहा था, इसलिए मैंने अपने कुक अंकल को बोला please help me and open कर दो इसको, भाई मुझसे हो नहीं रहा है प्रॉपर, मेरे कपड़ों में ना गिर जाए, बस इसी चीज़ का डर था। खैर अंकल ने बहुत ही स्मूथली ये ओपन किया और यहाँ पर जो फिलिंग के लिए था ना, बहुत ज़्यादा अच्छी खुशबू आ रही थी उसमें से, एकदम फ्रेश फ्रेश। वैसे मैंने सूजी के गोलगप्पे मंगाए थे, आटे के पता नहीं क्यों आ गए। आपने मुझे बहुत टास्क दिया है कि दीदी आप अपने घर पर गोलगप्पे बनाओ, वो भी चूल्हे में। बहुत जल्दी मैं वो भी करने वाली हूँ। I hope आपको वीडियो अच्छी लगेगी जब भी मैं वो करूँगी। अब तैयारी करी जाए फायर पानी पूरी की, जिसका आप सभी को इंतज़ार था। वैसे मैं एक बात बता दूँ, ये चंडीगढ़ से मेरे पास आई है अरमान भैया की कि घर पर बनाओ फायर वाली पानी पूरी। तो मैंने सिर्फ उनके कहने पर ये पानी पूरी बनाने की ट्राई करी है। सच बताऊं तो थोड़ा डर भी लग रहा है, क्योंकि ऐसी पानी पूरी ना खाई है ना कभी बनाई है। देखी बहुत है फायर पानी पूरी, लेकिन खाई नहीं है। जो मेरी वीडियो शूट कर रहे थे रोहित जी, मैंने सबसे पहले वो पानी पूरी इन्हीं को खिलाई। खैर पानी पूरी से डर तो बहुत लग रहा था, लेकिन टेस्ट बहुत गंदा था। कपूर का टेस्ट ऑब्वियसली गंदा ही आता है। फिर बारी आई हमारे कुक अंकल की, जिनको मुझे खिलाना ही खिलाना था, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे, उछल रहे थे पीछे से, कह रहे थे मैं भी खाऊंगा मैं भी खाऊंगा, मुझे डर बिल्कुल भी नहीं लगता। तो मैंने उनको ये फायर पानी पूरी खिलाई और सच बता रही हूँ उनको बिल्कुल भी डर नहीं लगा। वो निडर होके उन्होंने एक ही बाइट में खा ली और देखो कितना खुश होके भाग गए। कहते बस टेस्ट अच्छा नहीं है, बाकी सब तो ठीक है। फिर बनी तीसरी पानीपुरी। अब ये तीसरी पानीपुरी आप सोच रहे होगे किसके लिए, तो ये थी हमारे दूसरे टीम मेंबर के लिए, पुनीत के लिए। देखते हैं वो खा पाता है या नहीं। मैंने ये भी बोला कि पाँच हज़ार रुपये दूंगी अगर तू ये खा गया तो। देखो उसने चीटिंग करी और पाँच हज़ार रुपये हार गया। अगर आपको भी फायर पानीपुरी खाने का चांस मिले, क्या आप खाओगे? आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। फायर पान तो मैंने खाया है, उसका टेस्ट भी बहुत गंदा है, क्योंकि कपूर का टेस्ट तो ऑब्वियसली गंदा ही होता है। वेल, अब बारी थी चौथे गोलगप्पे की। सुधीर बहुत ज़्यादा खुश हो रहा था हर किसी को देख देख के। मैंने कहा चल अब तू भी खुश कर दे लोगों को, तो मैंने उसके लिए भी पानी पूरी बना दी थी। और आप देखोगे ये पानी पूरी बनाते हुए भी ना मुझे डर लग रहा था कि कहीं मेरा हाथ ना जल जाए या मेरे बाल ना जल जाए या मेरे कपड़े ना जल जाए। तो सोचो हमें खाते हुए कितना डर लगता होगा, आग है ही इतनी डरावनी चीज़। मैंने उसको बड़ी ही मुश्किल से खिलाया था, लेकिन अब बारी आई थी मेरे खाने की। जी हाँ, मैं भी तो खाऊं, मैं भी तो ज़रा टेस्ट करूं कि सब खा रहे हैं तो सब डर रहे हैं, हंस रहे हैं, लेकिन मेरी बारी आई फाइनली। और मुझे ये खाने की बहुत जिज्ञासा थी कि मैं भी इसको खाकर देखूं ये है कैसी टेस्ट में। बाय गॉड डर तो बहुत लग रहा था, लेकिन मैंने हिम्मत करी और फूक मारा और ये मैं खाने ही वाली थी, लेकिन मुझे डर लग गया, इसलिए मैंने वो छोड़ दिया। फिर मुझे लगा ऐसे मुझे चीटिंग नहीं करनी चाहिए, सबको खिलाया तो यार मेरे को भी खाना चाहिए। वैसे भी ये जो चैलेंज था ये सिर्फ मेरे लिए था, दूसरों के लिए नहीं था। तो यहाँ पर पुनीत ने मुझे चालबाजी से खिलाने का चाहा और मैंने बोला भगवान जी माफ़ करना, अगर मेरी जीभ जल गई तो मैं ज़्यादा बोल नहीं पाऊंगी। और देखो मैं खाने में बिल्कुल हार गई। जहाँ मैंने Fire pan खाया है, मुझसे Fire Golgappe नहीं खाए गए, क्योंकि गोलगप्पे तो भैया होते ही लड़कियों के फेवरेट है ना। वेल, मैं इस चैलेंज में हो गई फेल। अब आप कमेंट्स करके बताना इस चैलेंज में जीता कौन है, किसने निडर होके गोलगप्पे खाए हैं, वो भी Fire वाले। बाकी लास्ट जो गोलगप्पा था वो भी अंकल को ही खाना था, क्योंकि वो बड़ा खुश हो रहे थे कि भैया मुझे तो बड़ा अच्छे लगे। नेक्स्ट चैलेंज आप मुझे कहाँ से देने वाले हो वो भी जरूर बताते हुए जाना, क्योंकि मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब भी आप मुझे कॉमेंट्स करते हो, क्योंकि मैं हर एक कॉमेंट का रिप्लाई करती हूँ। बाय बाय, मिलते हैं शाम छह बजे एक नई वीडियो के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना, वीडियो को लाइक कर देना। Bye bye, love you all.